हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. दोस्तों, आज एक ही केक में दो सेट इस तरीके से मुझे देना है, तो चलिए बनाते हैं एक नया डिजाइन। हाफ के जी केक के लिए मैंने यहाँ एक कप प्रीमिक्स लिया है। ये वनीला प्रीमिक्स है जिससे मैंने 240 एम एल के कप से एक कप लिया है और सिक्स इंच के केक टिन में मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दिया है और साथ ही मैंने उसमें पार्चमेंट पेपर भी लगा दिया है। एक कप केक के प्रीमिक्स में आधा कप मैं पानी डालूंगी और थोड़ा सा मैं रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ और इसे हैंड ब्लेंडर से एक या दो स्पीड पे मिक्स कर लेना है। जब तक ये थोड़ा हल्का लाइट और फ्लफ़ी ना हो जाए तब तक आपको मिक्स करना है। इसमें आपको एक से डेढ़ मिनट लगेगा। और ये देखिए मेरा बैटर तैयार तो है, लेकिन मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, पानी थोड़ा सा और ऐड करूँगी और स्पैचुला से ही इसे मिक्स कर लूँगी। ओटीजी को 160 डिग्री पे मैंने प्रीहीट कर लिया है और इसे 160 डिग्री पे 35 मिनट तक के लिए बेक करूँगी। 35 टू 40 मिनट लग ही जाते हैं, केक के बैटर के अनुसार भी होता है, ज़्यादा बैटर छोटे केक टिन में रहेगा तो टाइमिंग ज़्यादा लगेगा, इसलिए आप अपने ओटीजी के हिसाब से चेक कर लें। कमेंट आता है कि केक बीच से फूल क्यों जाता है। आप पानी अगर उसमें परफेक्ट डालेंगे और इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए एकदम बराबर लेयर कर देंगे तो आपका केक फ्लैट ही रहेगा। मैं दो केक बनाने वाली हूँ जिसका क्रीम एक साथ ही मैं बीट कर लूँगी, तो उसी के लिए मैंने यहाँ पे पौने दो कप क्रीम लिया है। दो हाफ के जी का केक ही मुझे बनाना है। शुरू के एक दो मिनट हमें मीडियम स्पीड पे ही इसे मिक्स करना है और उसके बाद स्पीड हाई करके और मिक्स करना है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe करें। अगर आपको क्रीम में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो एक स्पेशल वीडियो इसके लिए है जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैंने बताया है। जो आपको प्रॉब्लम आ सकती है वो भी मैंने उसमें सॉल्व करके दिखाया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। आज मैं vanilla cake बनाने वाली हूँ जिसमें मैंने मिल्क मेड का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं स्पंज काफ़ी परफेक्ट बना है और बीच से बिल्कुल भी उठा नहीं है, एकदम बराबर लेयर है। और इसका सिर्फ यही कारण है कि आप पानी की मात्रा सही डालें और साथ में आपको स्पैचुला से मैं जैसे लास्ट में इसे एक बराबर करती हूँ, आपको भी उसी तरीके से बराबर करना है और आप देखेंगे कि रिजल्ट यही होगा।
स्पंज को मैंने ऊपर और नीचे से जितना ब्राउन ज़्यादा दिख रहा था वो मैंने हटा दिया था और मैंने इसे अब तीन लेयर में काट लिया है। आप चाहे तो साइड से भी काट सकते हैं, लेकिन मैं 150 ग्राम प्रीमिक्स से केक बनाती हूँ तो ये मैं साइड से नहीं हटाती हूँ। अगर आप 180 ग्राम लेंगे प्रीमिक्स तो आप साइड से भी हटाएंगे तो आपका हाफ के जी का परफेक्ट केक बन जाएगा। पहले लेयर पे मैंने दूध से सोक किया है और उसके बाद मैंने क्रीम लगाया और क्रीम लगाने के बाद मैं थोड़ा सा मिल्क मेड इसके ऊपर डाल रही हूँ और डालने के बाद मैंने दूसरा लेयर रखा, फिर से इसे मिल्क से सोक किया और फिर मैं क्रीम लगाऊंगी और इस पे भी मिल्क मेड का एक लेयर डालूंगी। साइड के गैप को भर लेंगे पहले। दोस्तों, केक से रिलेटेड आपको कोई भी सवाल मुझसे पूछने हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो केक बनाने में या केक से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगी। आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी मैंने एक लेयर Condensed Milk डाला है और उसके बाद मैंने तीसरा लेयर रखा और इसे भी मैंने हल्का सा दूध से सोक कर लिया। किनारे में अच्छी तरीके से सोक करेंगे ताकि केक में क्रैक्स ना आए। क्रम कोट हो चुका है। अब मैं इसे दूसरे बोर्ड पे शिफ्ट कर लूँगी और शिफ्ट करने के बाद इसे 15 से 20 मिनट तक फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। इसमें मुझे दो सेट देना है, इसलिए मैं इसमें पाइपिंग बैग का यूज़ कर रही हूँ ताकि एकदम क्रीम बराबर हो। लेयर थोड़ा भी ज़्यादा कम होगा तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा और आपका केक परफेक्ट नहीं बनेगा। इसलिए आप दो पाइपिंग बैग का यूज़ करें दोनों क्रीम लगाने में और दोनों पाइपिंग बैग का एकदम कटिंग जो करें आप एकदम बराबर करें। मैंने दूसरी तरफ ये क्रीम में कलर मिक्स किया है और दूसरी तरफ कलर रहेगा और एक तरफ वाइट मैंने कर लिया है। तो चलिए इसे भी पाइपिंग बैग में डाल लेते हैं ताकि हमें लगाने में आसानी हो जाए। इस तरीके के केक बनाने में यही दिक्कत आती है कि आपका शेड जो है इधर से उधर फैल ना जाए, मतलब आपका डार्क लाइट शेड दोनों एकदम परफेक्ट अगर लगा रहेगा तो सही रहेगा। क्रीम थोड़ा भी लाइट डार्क का शेड ना हो। तो इसके लिए मैं क्या यूज कर रही हूँ वो अभी आप देखेंगे। मैंने पहले हल्का सा पैलेट नाइफ से इसे क्रीम को मिक्स कर लिया है और मिक्स करके जो गैप है उसको मैंने भर लिया है। उसके बाद मैं इसमें प्लास्टिक के जो सीट आते हैं जो काफ़ी सस्ते होते हैं, इसमें सेट आते हैं पचास साठ रुपये के होते हैं, सेट में होता है ये।
और उसी का बड़ा वाला सीट मैंने लिया है और उसी से मैं इस तरीके से इसे प्लेन कर रही हूँ और ये सबसे परफेक्ट है इस तरीके के केक को बनाने के लिए। इससे परफेक्ट आइसिंग होगी। आप देखेंगे कि कितना परफेक्ट हमारा केक आइसिंग हुआ है और ऊपर से लास्ट में मैं एक बार इस तरीके से कर लूँगी ताकि दोनों एकदम बराबर हो जाए। अब मैं विल्टन का 21 नोज़ल यूज कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने डार्क कलर वाइट से की तरफ लगाया है और वाइट कलर जो है वो मैंने डार्क कलर की तरफ लगाया है, तो इससे केक का लुक और भी अच्छा लगने लगा है। ये मुझे पिक्चर मिला था और इसी को देखकर मुझे केक बनाना था, लेकिन उसमें ब्लैक कलर था, तो ब्लैक कलर मैंने customer को बोला कि काफ़ी कड़वा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा कलर यूज़ होता है ब्लैक कलर बनाने में, तो उन्होंने मुझे ब्लू कलर करने का सजेशन दिया और मैंने उसी तरीके का केक बनाया जिस तरीके का मुझे पिक्चर मिला था। तो दोस्तों सिंपल सा केक है लेकिन काफ़ी सुंदर दिख रहा है। आप भी कमेंट करके बताइए कैसा दिख रहा है। लेकिन ये केक बनाना सच में मुश्किल है क्योंकि आपको दोनों सेट को एकदम बराबर लगाना है। आप देख सकते हैं कोई भी मेरा कलर जो है इधर से उधर नहीं हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट आइसिंग हुई है। और इस परफेक्ट आइसिंग को करने में अगर आप बिगिनर हैं तो आपको प्रॉब्लम आएगी। अगर आप मेरी टेक्निक से करते हैं तो आपको इस आइसिंग को भी करने में दिक्कत नहीं आने वाली है। तो चलिए जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिए कि आपको ये केक कैसा लगा। अभी मैं इसे पैक भी कर लूँगी। तो पैक करने के लिए मैंने इसे बॉक्स में रख दिया है और अब मैं इसे बॉक्स को बंद करने वाली हूँ। तो ये है हमारा केक जाने के लिए तैयार। Thank you.